नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं वीडियो लेकर आई हूँ मकर राशि व मकर लगन के लिए मई 2022 का राशिफल। सबसे पहले हम देखेंगे कि मकर राशि व लगन के लिए मई के माह में ग्रहों का गोचर क्या रहेगा। मई के माह में शनि महाराज जो है मकर राशि से दूसरे भाव में आ जाएंगे कुंभ राशि पर, यानी मकर राशि पर शनि की साढ़े साती का तीसरा चरण लागू हो जाएगा। और शनि के साथ जो है मंगल की भी युति होगी। देवगुरु बृहस्पति शुक्र के संग युति कर रहे हैं तीसरे भाव में और आगे चलकर मंगल भी उनके संग युति कर लेंगे। सूर्य व राहु की युति माह के आरंभ में मेष राशि में और पंद्रह मई के बाद राहु जो है वृषभ राशि में बुध की, सूर्य जो है वृषभ राशि में बुध के संग युति करेंगे। केतु जो है दशम भाव में विद्यमान है तुला राशि में। तो ये तो है ग्रहों की स्थिति मकर राशि व मकर लगन के लिए। ये वीडियो मकर राशि के लिए भी है, मकर लगन के लिए है। जिनका मकर लगन है उनकी तो साढ़े साती नहीं चल रही क्योंकि उनकी राशि कोई दूसरी होगी, लेकिन जिनकी मकर राशि है वो साढ़े साती के प्रभाव में है। तो जैसे ही अपन उनतीस अप्रैल की बात करते हैं, शनि महाराज ने कुंभ राशि में प्रवेश किया तो वो मकर राशि से दूसरे भाव में आ गए। दूसरे भाव में मतलब है कि मकर राशि से साढ़े साती का तीसरा चरण शुरू हो गया, यानी अब आपका साढ़े साती का तीसरा चरण शुरू हो गया उनतीस अप्रैल से बारह जुलाई तक, जब तक शनि कुंभ में रहेंगे। अब इस शनि के कुंभ में रहने का आपको क्या प्रभाव मिलेगा, इसको जानने का सबसे आसान तरीका है कि अगर आप ज्योतिष में थोड़ा बहुत भी इंटरेस्ट रखते हैं तो आप एक, एक सॉफ्टवेयर है जो आराम से मिल जाएगा, एस्ट्रोसेज, बड़ा ऑथेंटिकेटेड सॉफ्टवेयर है। एस्ट्रोसेज में जनरली काफ़ी चीज़ें काफ़ी हद तक मैंने सही पाई हैं। आप उसमें जाके अपना सर्वाष्टक वर्ग चेक कर सकते हैं। अगर आपके सर्वाष्टक वर्ग में कुंभ राशि में अट्ठाईस बिंदु हैं तो आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, और अट्ठाईस से ज़्यादा बिंदु हैं, इकतीस, बत्तीस, तैंतीस बिंदु हैं, तो मान के चलिए जब तक शनि कुंभ राशि में रहेंगे आपकी तो निकल पड़ी, आपको पता ही नहीं लगेगा कि साढ़े साती कैसे निकल जाएगी। इसलिए मेरे कहने पर अगर आप यूट्यूब पे मेरे लगातार वीडियो देख रहे हैं तो मेरे कहने पर एक बार अपना सर्वाष्टक वर्ग जरूर चेक कर लीजिए, या अगर किसी विद्वान जोशी के प्रभाव में है तो उससे कहिए भाई मेरा सर्वाष्टक वर्ग चेक करके बता कि मेरी कुंडली में सर्वाष्टक वर्ग में कुंभ राशि में कितने अंक हैं। हाँ, अगर अट्ठाईस से कम अंक हैं, बीस या इक्कीस अंक हैं, तो अपने को थोड़ा संभल के चलने की ज़रूरत है, तब आपको साढ़े साती का प्रभाव ज़्यादा दिखाई देगा। लेकिन अगर अट्ठाईस अंक हैं या अट्ठाईस से ज़्यादा अंक हैं, बत्तीस तैंतीस अंक है, तो मान के चलिए कि जब तक शनि कुंभ राशि में रहेंगे, अभी तो रहेंगे उनतीस अप्रैल तक, बारह जुलाई तक, उसके बाद रहेंगे सोलह जनवरी से लेकर मार्च दो हज़ार पच्चीस तक, तब तक का समय तेईस से लेकर पच्चीस तक का समय भी आपका बढ़िया जाएगा। तो इसलिए आप मेरे कहने पर एक बार प्लीज़ सर्वाष्टक वर्ग चेक कर लीजिएगा, फिर डिसीजन लीजिएगा कि शनि की साढ़े साती का आपके ऊपर इफेक्ट क्या होता है। क्योंकि आजकल जो लेटेस्ट रिसर्च हुई है उसमें यही पाया गया है कि अगर सर्वाष्टक वर्ग मौजूद है तो साढ़े साती इतना बुरी तरह आपको इफेक्ट नहीं कर पाती, तो अब उसके परिणाम आपको शुभ मिलते हैं। अब हम बात करें कैरियर की, तो कैरियर के लिए अगर हम देखते हैं तो देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि जो है सप्तम भाव पर है, अपनी उच्च राशि पर, और सप्तम भाव है दशम से दशम भाव, यानी ये इस बात का संकेत दे रहा है कि अगर आप अब जॉब की तलाश में थे तो आपको जॉब अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, आप अपनी प्रमोशन के लिए प्रयास कर सकते हैं, क्योंकि गुरु के संग जो आपके दशमेश शुक्र हैं वो भी अपनी उच्च राशि में विद्यमान है, और गुरु व शुक्र जैसे शुभ ग्रह आपके भाग्य आपको देख रहे हैं तो आपको भाग्य का भी साथ मिलेगा, आपका भाग्य बली रहेगा। लेकिन इसके साथ साथ ध्यान रखिएगा कि मकर लगन में, मकर लगन और मकर राशि में राहु और केतु जो हैं दशम और चतुर्थ भाव में आ गए हैं। राहु और केतु का दशम और चतुर्थ भाव में आने का मतलब है कि एक नाग पाक्ष होता है कि नाग ने आपको बांध लिया, यानी अब आपको मेहनत थोड़ी सी ज्यादा करनी पड़ेगी, मेहनत आपको ज्यादा करनी पड़ेगी तो आपको रिजल्ट मिलेंगे। साथ ही आपके कार्य क्षेत्र में किसी प्रकार का परिवर्तन भी दिखाई दे रहा है। हो सकता है या तो आपकी वर्तमान जॉब में ट्रांसफर हो जाए। अब वो वर्तमान जॉब में ट्रांसफर आपके लिए कितना पॉजिटिव होगा ये निर्भर करेगा। पहली बात तो ये कि शनि जो कुंभ में गए हैं उसमें उनके सर्वाष्टक में कितने अंक हैं, अट्ठाईस से ज़्यादा अंक है तो कोई टेंशन नहीं। इसी प्रकार गुरु जो मीन में गए हैं उनके सर्वाष्टक में कितने अंक हैं, अगर अंक ज़्यादा होंगे तो ट्रांसफ़र आपकी जगह पॉजिटिव हो सकता है, लेकिन अगर अंक उनके कम हुए, बीस या इक्कीस अंक हुए, तो ये ट्रांसफ़र आपके लिए नेगेटिव भी हो सकता है, क्योंकि स्थान परिवर्तन की संभावना बन रही है। मकर राशि व मकर लगन के वो जातक जो विदेश जाने में इंटरेस्टेड हैं उनके विदेश जाने की संभावना बन जाएगी। और अगर आप इस समय वर्तमान स्थिति में इस पोजीशन में स्थान परिवर्तन करते हैं तो आपको लाभ होगा, क्योंकि राहु केतु का, राहु जो है आपके चौथे घर में बैठे हैं, चौथा घर पाप पीड़ित हो गया। अब राहु केतु का विचार है कि आपको उस घर से हटाए, और अगर आप उस घर से हट जाते हैं तो राहु केतु खुश हैं कि हाँ चलो हमने हटा दिया, अब आप कहीं दूसरी जगह जाएंगे तो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन अगर आप वर्तमान जगह पर बैठ के काम कर रहे हैं जहाँ पर रह रहे थे, तो वहाँ पे आपको थोड़ी सी मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी। ये बेसिक फंडा है राहु केतु का, इसको ध्यान रखिएगा। ऐसा लगेगा जैसे आपके कामों में बार बार बाधा आ रही है, इतनी एफर्ट्स कर रहे हैं पर रिजल्ट नहीं मिले, लेकिन रिजल्ट आपको मिलेंगे। और फाइनेंस की अगर बात करें तो धन के कारक गुरु की लाभ भाव पर दृष्टि है और सप्तम भाव पर भी दृष्टि है। फाइनेंस आने के आपके पास मौके मिलेंगे। इधर जो आपके भाग्येश बुध हैं वो भी लाभ भाव को देख रहे हैं और उनके संग अष्टमी सूर्य की होती है, तो अचानक ही कहीं से धन आने का आपके पास जरिया बनेगा। जो अपने विवाह के लिए प्रयासरत थे उनका विवाह होने की संभावना बनती है। शनि मकर से अपनी दृष्टि दे चुके हैं और देवगुरु बृहस्पति की सप्तम को दृष्टि मिल रही है। आप अपने विवाह के लिए प्रयास कर सकते हैं। दाम्पत्य सुख उत्तम मिलेगा। मेहनत तो मैंने आपको बताई दी, लेकिन ध्यान रखिएगा माह के आरंभ में ही शनि और मंगल आपके कुटुंब के भाव में होंगे। कुटुंब का भाव में शनि और मंगल जैसे ग्रहों का होना इस बात का संकेत है कि दाम्पत्य जीवन आपका जो कुटुंब है उसमें किसी प्रकार का विवाद, टेंशन या परेशानी ना हो जाए, परिवार का वातावरण थोड़ा सा टेंस ना हो जाए। इसके अलावा थोड़ी सी और सावधानी रखनी है। पहली बात, सूर्य जो है अष्टमेश होकर पंचम में रहेंगे और बुध जो है षष्ठेश होकर पंचम में रहेंगे। एक तो आपको मई के माह में संतान से जुड़ी कोई चिंता आपको परेशान कर सकती है, संतान से आपका कोई मतभेद हो सकता है। विद्यार्थियों को पढ़ाई में थोड़ी सी टेंशन रहेगी, बार बार उनका ध्यान पढ़ाई से हटेगा, मेहनत उनको ज़्यादा करनी पड़ेगी। साथ ही मंगल की दृष्टि अष्टम भाव पर है, गाड़ी वाहन बिल्कुल सावधानी से चलाइए, किसी प्रकार की वाहन दुर्घटना होने की संभावना बनती है। साथ ही मंगल जैसा ग्रह आपकी वाणी भाव में बैठा है, वाणी आपकी ऐसी तेज हो सकती है कि सामने वाला आपकी बात से ही नाराज हो जाए, इसलिए वाणी का इस्तेमाल बहुत सोच विचार के करिएगा। वाणी आपकी कटु रहने के कारण वाणी से आपके काम बिगड़ सकते हैं। इसके साथ साथ क्योंकि माह का जब आरंभ होगा तो पंद्रह मई तक सूर्य व राहु की युति रहेगी। सूर्य और राहु जो सूर्य पिता के कारक है, उनके संग राहु ग्रहण दोष बना रहा है और उस सूर्य के ऊपर शनि की भी दृष्टि है। तो ऐसी स्थिति में पिता के स्वास्थ्य को लेकर विशेष रूप से चिंता है पंद्रह मई तक, तो पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा। अगर आप इन दो तीन चीज़ों का ध्यान रखते हैं तो मकर राशि व मकर लगन के लिए कोई भी टेंशन की बात नहीं है। खाली ये सोच के मत सब घबराइएगा ना, ऐसी टेंशन में आइएगा कि साढ़े साती का तीसरा चरण कैसा जाएगा, क्योंकि ज्योतिष में हर चीज़ का इलाज है। अगर आप अपने सर्वाष्टक वर्ग को कंफर्म कर लें, सर्वाष्टक वर्ग अगर नेगेटिव आता है तो हमें ज़्यादा सोचने की बात है, लेकिन तब भी सर्वाष्टक वर्ग के नेगेटिव आने के बाद भी अगर आपकी दशाएं पॉजिटिव होंगी, दशाएं आपकी जैसे भाग्येश बुध की दशा चल रही होगी या आपके लग्नेश शनि की दशा चल रही होगी या पंचमेश शुक्र की दशा चल रही होगी, तो शुक्र बुध शनि की दशा में आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। प्रॉब्लम तब होगी जब आपकी कुंडली में सूर्य की दशा चल रही होगी या द्वादश गुरु की दशा चल रही होगी। ऐसे ग्रह जो आपकी कुंडली के छठे, आठवें, बारहवें भाव से संबंध रख रहे हैं, उनकी अगर महादशा या अंतर्दशा चल रही है तो आपको साढ़े साती में ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। लेकिन दशाएं अगर योग कारक ग्रहों की चल रही हैं, क्योंकि हर कुंडली के कुछ कारक ग्रह होते हैं, जैसे मकर राशि व मकर लगन के कारक ग्रह हैं शनि, बुध और शुक्र। अब इन अगर कारक ग्रहों की दशाएं चल रही हैं तो चाहे सर्वाष्टक वर्ग कमजोर भी हो तो भी आपका काम चल जाएगा, और बाई चांस कारक ग्रहों की दशाएं चल रही हैं और सर्वाष्टक वर्ग भी मौजूद हो तो मान के चलो आपकी निकल पड़ी, आपका काम ऐसे होगा कि आपको पता ही नहीं लगेगा साल कैसे निकल गया। ये सब थोड़ा सा इसमें ध्यान रखने की जरूरत है, तो खाली आप गोचर सुन के टेंशन में मत आइएगा। अब मैं बताती हूँ कि आपके लिए जो काम करने का समय आया है मई के माह में, इसमें आपके लिए शुभ तिथियां कौन सी निकल के आई हैं। शुभ तिथियां निकल के आई हैं हमारे पास पाँच व छः मई, सात व आठ मई, नौ व चौदह मई, पंद्रह व सोलह मई, सत्रह व बीस मई, इक्कीस व पच्चीस मई व छब्बीस मई व शुभ तिथियां हैं। हमें कुछ भी नया काम प्लान करना है, कोई हमारे इंटरव्यू देना है, किसी से मुलाकात करनी है, कहीं अप्लाई करना है, तो इन तिथियों का ध्यान रखिए। चंद्रमा पॉजिटिव होगा, आपका काम बनेगा, आप मोरली बूस्ट रहेंगे। अब मैं आपको मई के माह के सावधानी रखने के दिन बता रही हूँ, जब चंद्रमा हमारा चौथा, आठवां या बारहवां होगा। मकर राशि व लगन के लिए जब भी चंद्रमा मेष का, सिंह का या धनु का होता है तो वो चंद्रमा नेगेटिव होता है। भूल कर भी उस, उस स्थितियों में कोई काम मत करिएगा उन दिनों में। उन दिनों अगर काम करेंगे तो कोई ना कोई प्रॉब्लम आएगी, तो वो सावधानी के दिन है एक व दस मई, ग्यारह व अठारह मई, उन्नीस व सत्ताईस मई व अट्ठाईस मई। तो दर्शकों, ये मेरा वीडियो था कि मकर राशि व मकर लगन के लिए मई का माह कैसा जाएगा? मकर राशि पर शनि की साढ़े साती का तीसरा चरण है। हो सके तो मेरे कहने से एस्ट्रोसेज सॉफ्टवेयर से एक बार सर्वाष्टक वर्ग चेक करा लीजिएगा। अगर आपको ज्योतिष का ज्ञान है तो आपको बिल्कुल कोई टेंशन नहीं है, सिर्फ उसका आपको देखना है। ग्यारह नंबर में अगर अट्ठाईस से ज़्यादा बिंदु लिखे हुए हैं तो मान के चलिए कोई टेंशन नहीं। थोड़े से कम बिंदु हैं तो फिर एक बार और चेक कर लीजिएगा आपकी दशाएं कैसी चल रही हैं। दशाएं अगर शनि बुध शुक्र की चल रही हैं तो कोई टेंशन फ्री हो जाए, कोई टेंशन की बात नहीं है। हाँ, दशाएं थोड़ी नेगेटिव हों तब उसमें कोई टेंशन वाली बात है। कोई नीच का ग्रह या शत्रु क्षेत्रीय ग्रह या छठे आठवें बारहवें भाव में बैठा ग्रह हो तो परेशानी की बात है। एकदम ऐसे परेशानी की बात नहीं है, हमेशा नहीं होता। ये एक भयम है कि साढ़े साती हमेशा नेगेटिव जाती है। साढ़े साती में भी मैंने कई लोगों के काम कर बनते देखे हैं। देश के काफ़ी प्राइम मिनिस्टर जो है साढ़े साती में ही प्राइम मिनिस्टर बने हैं। देश के अभी तक भारत का इतिहास उठा के देख लीजिए तो कितने प्राइम मिनिस्टर जो हैं साढ़े अपनी साढ़े साती के दौरान ही देश के प्रधानमंत्री बने हैं। साढ़े साती हमेशा नेगेटिव नहीं जाती। तो दर्शकों, ये मेरा वीडियो था कि मकर राशि व मकर लगन के लिए मई 2022 कैसा जाएगा। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। इसके साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।